बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Saudi Arabia से लाइव हूँ आप साथ में। आपको भाई यहाँ पर मैं बता देता हूँ, मैं एक गिरोह पकड़ा गया जी, उन्नीस अफराद का है। एक काफ़ी बड़ा गिरोह मैं इसे मानूंगा, Makkah मुकरमा से फिर पकड़ा गया है। ये भी एक काबिल गौर बात है, यानी कि Makkah मुकरमा जैसे शहर में रहते हुए ये बंदे बात नहीं आते हैं भाई। ये उन्नीस अफराद का गिरोह है, काम क्या कर रहे थे। अक्सर आप भाइयों को मैं इस चीज़ से अपडेट करता रहता हूँ। मैं मैं यहाँ पर आपको कुछ पिक्चर या एक वीडियो क्लिप दिखा रहा हूँ, बहुत जल्द आपके साथ ये वीडियो शेयर कर दूंगा मैं कॉपर वगैरह के मुतल्लिक, यानी कि जो कार्बा की वायर वगैरह है इनके मुतल्लिक। आपको कोई बंदा को चूना तो नहीं लगा रहा है, या आप ये गलती तो नहीं कर रहे हैं, आप लंबे अरसे के लिए जेल और फाइन आपको हो सकता है, ये एक बड़ा फाइन अगर आप ये गलती कर रहे हैं। बहरहाल वो डिटेल आपके साथ मैं उस वीडियो में शेयर कर दूंगा। बहरहाल इस वीडियो के मुतल्लिक बात कर लेते हैं। ये उन्नीस अफराद का गिरोह पकड़ा गया Makkah से, बिजली की वायर, तांबा, कॉपर, बिजली के सर्किट्स वगैरह और जो बिल्डिंग लाइन, जो बिल्डिंग बन रही होती हैं उनके अंदर जो वायर वगैरह वो डालते हैं, या वहाँ पर कोई भी और काम हो, या इनके हत्थे कोई कोई भी चीज़ चढ़ गई उस बिल्डिंग से, ये खींच लेते हैं, उतार लेते हैं। तो बहरहाल जो सीधी बात है जी, वो ये ये था ना कि ये चोरी करते थे और ज़्यादातर चोरी इनकी होती थी कापर के मुतल्लिक। आपको पता ही कापर का रेट यहाँ पर अभी बीस प्लस में चल रहा है, तो ये कापर निकाल लेते थे। बिजली की वायर भी अगर आप लेकर जाएंगे तो वो भी मेरे मेरे हिसाब से पंद्रह प्लस में है, पंद्रह से बीस के अराउंड में होगी। तो ये बेचते थे, उनको काफ़ी महंगा रेट है। तो ये चोरियां करते थे बिल्डिंग लाइन से, बिजली की तार वगैरह जो भी इनको मिल गया। तो उन्नीस अफराद का ग्रोह था, जिनमें चौदह बांग्लादेशी और Pakistani और इंडियन भी इनमें शामिल हैं, ठीक है, यानी कि टोटल उन्नीस अफराद हैं, जिनमें से बोला जा रहा है पांच गैर कानूनी तरीके से Saudi Arabia में इंटर भी हुए हैं। इनमें से बंदे वो भी हैं पांच। अभी उनके मुतल्लिक तफसील तो नहीं बताई गई है, लेकिन अभी इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है, जेल में है। अभी होगा क्या, जो मेन चीज़ है भाई, बिजली के कारबा के केस में बंदा अंदर जाए ना Saudi Arabia में तो जल्द छूटता ही नहीं है, ये आपको मैं क्लियर कर दूं। और उसके ऊपर एक भारी जुर्माना भी कर दिया जाता है। अभी इनको जुर्माना तो होगा, उसके साथ इनको जेल भी एक लंबे अरसे के लिए काटनी पड़ेगी यहाँ पर। तो जो गैर मुल्की मुकीम है यहाँ पर Saudi Arabia में, हम मेहनत मजदूरी के लिए भाई आए हुए यहाँ पर अपनी मेहनत मजदूरी करें, अपने बच्चों का बच्चों का बहन भाई माँ बाप है पीछे बैठे हुए, उनके लिए रिज़्क कमाएं। अगर नहीं सरता है तो वापस चले जाएं, यही बेस्ट है, वरना इधर भाई जेल में सड़ने का क्या फ़ायदा है फिर।